जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे यूएई इलेवन और अफगानिस्तान की टीम के बीच में जो आपको पहला ओडीआई मैच खेला जाता हुआ दिखेगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे। वीडियो कंप्लीट देखना, कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, कौन से प्लेयर को आप लोग इस मैच में अपनी टीम में पिक करके चलोगे, किसको कैप्टनसी पे रखोगे, किसको वाइस कैप्टनसी पे रखोगे, डिटेल में सारी चीज़ें कवर करेंगे। एक चीज़ आपको बता दूं, अगर दोनों टीम्स को कंपेयर करके देखा जाएगा तो अफगानिस्तान की जो टीम है वो आपको यूएई के कंपेयर में थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग टीम जरूर देखने को मिलेगी, because Afghanistan की जो बैटिंग रहेगी प्लस उनकी जो गेंदबाजी रहेगी दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। मतलब इस मैच में जब भी आप लोग अपना टीम सिलेक्शन करोगे ना तो थोड़ा सा फोकस आप लोग अफगानिस्तान के प्लेयर पे ज़्यादा करके चलोगे। मतलब सिक्स फाइव के नहीं, आप लोग कम से कम यहाँ पे भैया सेवन फोर का या फिर भैया एट थ्री का कॉम्बिनेशन अपनी टीम में जरूर पिक करके चलोगे। मतलब मैक्सिमम जो प्लेयर्स रहेंगे वो आपको अफगानिस्तान की साइड से पिक करने हैं, because इस मैच में कहीं ना कहीं मैच को विन करने के जो चांसेस बनेंगे वो अफगानिस्तान की टीम के थोड़े से ज़्यादा जरूर बनेंगे। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी। बाकी आगे वीडियो में आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि कौन कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर आपको क्या देखने को मिल सकता है। तो वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है। सबसे पहले चैनल पर नहीं होती और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। Telegram Channel का लिंक आपको नीचे comment सेक्शन में चाहिए, सबसे ऊपर टॉप में एक पिन comment मिलेगा, वहाँ पे लिंक है, सिंपली उसके ऊपर क्लिक करना और टेलीग्राम को आप लोग ज्वाइन जरूर से कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस होने के बाद, फाइनल टीम में अगर कोई भी चेंजेस करेंगे लास्ट मोमेंट पे तो आपको जो फाइनल टीम रहेगी आफ्टर चेंजेस वो Telegram Channel पर जरूर अपडेट की जाएगी। तो लिंक आपको नीचे comment सेक्शन और वीडियो को डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे मिलेगा। तो सबसे पहले आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। अब यहाँ से देखो मैच की बात करें तो सबसे पहले एक बार आपको वेन्यू के बारे में बता दूं। वेन्यू जो रहेगा वो रहेगा शारजा क्रिकेट स्टेडियम, शारजा के वेन्यू पर, यानी कि यूएई के अंदर आपको ये मैचेस देखने को मिलेंगे। यहाँ की जो विकेट रहेगी यानी कि जो पिच रहेगी वो बैटिंग को थोड़ा सा ज़्यादा हेल्प करेगी, और अगर बैटिंग को हेल्प करेगी तो एक चीज़ समझ के चलो, जो कि अफगानिस्तान के बल्लेबाज रहेंगे ना वो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। लेकिन कब कौन से बैट्समैन को ट्राई करोगे वो चीज़ आपको समझनी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि इस मैच में लॉजिक जो रहेगा ना वो आपके बहुत काम आएगा, जबकि स्टैट्स आपके उतना काम नहीं आने वाले। ये चीज़ आप लोग मेरे ध्यान रखना, ठीक है। जबकि विकेट की बात करें पेसर्स को थोड़ा ज़्यादा हेल्प हो सकती है, लेकिन अफगानिस्तान की टीम में जो क्वालिटी स्पिन गेंदबाजी आपको दिखेगी ना भाई वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आप लोग मान के चलना, ठीक है। तो अफगानिस्तान के स्पिनर भी यहाँ पे आपके लिए जरूर इंपॉर्टेंट बनेंगे, चाहे विकेट भले यहाँ पे पेसर्स को क्यों ना हेल्प करे, बट अफगानिस्तान के स्पिन गेंदबाजों को आप लोग अवॉइड करके बिल्कुल भी नहीं चल सकते। ये बात आपको मेरे स्पेशली ध्यान रखनी है। जाके अगर पिछले पांच वनडे इंटरनेशनल मैचेस की बात करें तो एवरेज जो स्कोर है वो लगभग दो सौ बयालीस के आसपास है। और देखो ये जो टीम्स है ना, चाहे वो यूएई की बात हो या फिर अफगानिस्तान की बात हो, अफगानिस्तान की टीम के पास में फिर भी एक्सपीरियंस थोड़ा सा इंटरनेशनल लेवल पे आपको ज़्यादा दिखेगा। तो अफगानिस्तान अगर इस मैच में पहले बल्लेबाजी भी करने आएगी ना तो कहीं ना कहीं आप लोग ये समझ के चलो दो सौ साठ से दो सौ सत्तर रन की एक्सपेक्टेशंस तो जरूर कर सकते हो। अगर बढ़िया स्टार्ट मिलता है तो वो टीम हो सकता है कि यहाँ पे आपको तीन सौ प्लस का स्कोर करते हुए भी दिखेगी। अगर यूएई पहले बल्लेबाजी करने आती है तो हो सकता है कि वो टीम फिर उतना ज़्यादा बड़ा स्कोर ना बना पाए। अगर टोटल विकेट्स की बात करेंगे तो चौहत्तर विकेट अब तक पिछले पांच वनडे इंटरनेशनल मैचेस में यहाँ पे गिरे भाई, जहाँ पे पैंतीस जो है तेज गेंदबाजों ने थे, उनतालीस यहाँ पे स्पिन गेंदबाजों ने निकाले।
तो आप लोग यहाँ पे समझ पाओगे कि जो स्पिन रहेगी वो इंपॉर्टेंट हो सकती है और अफगानिस्तान में तो वैसे भी आपको क्वालिटी स्पिन गेंदबाजी जरूर देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है और बाकी जो चीज़ें मैंने आपको बताई उन पर भी आप लोग थोड़ा सा फोकस करके जरूर से चलना, ठीक है। अभी चलते हैं टीम सिलेक्शन पे। तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में आएंगे। गुरबाज जो कि आपके लिए बिल्कुल सेफ ऑप्शन है, जो कि आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे अफगानिस्तान के साइड से और टिकाऊ बल्लेबाज और लंबी पारी भी आ सकती है क्योंकि सामने यूएई की टीम है, बस अपने विकेट की वैल्यू करके खेले क्योंकि ये ना प्लेयर थोड़ा सा तेज गति से रन करने वाला प्लेयर है। बस स्टार्टिंग ओवर से अपना विकेट थ्रो ना करके जाए, कम से कम चार पांच ओवर थोड़ा संभल के बल्लेबाजी कर लेगा ना, डेफिनेटली गुरबाज आपके लिए बहुत बढ़िया पिक है। और इस मैच में स्पेशली आप लोग अपनी टीम में चाहो तो गुरबाज को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के चॉइस में भी लेके चल सकते हो। तो सबसे पहली ऑप्शन आपको गुरबाज की मिल जाएगी। इकराम अली खेल के चालने खेलने के चांसेस थोड़े मुझे कम दिखेंगे। बाकी विकेट कीपिंग सेक्शन से आपको टी सूरी जो कि मोस्ट प्रोबेबली आपको खेलते हुए दिखेंगे यहाँ पे यूएई की साइड से, अभी छोड़ के चल सकते हो क्योंकि इनसे बेस्ट ऑप्शन आपको गुरबाज के रूप में जरूर से मिलेगी, ठीक है। तो बैटिंग सेक्शन के अंदर आएंगे हजमतुल्लाह शाहिदी, फर्स्ट बल्लेबाजी अफगानिस्तान करेगी भाई साहब, मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाएगा, स्टार मार के चलना, ठीक है। मिडल ऑर्डर में बल्लेबाजी करेगा, हो सकता है सेकंड या फिर थर्ड डाउन बल्लेबाजी करे। सो पहले बल्लेबाजी करने आती है अफगानिस्तान, डेफिनेटली आप लोग अपनी टीम में बैक करके चलोगे। काफी बढ़िया प्लेयर है, टिकाऊ बल्लेबाज है, विकेट थ्रो नहीं करेगा। अगर आपने देखा होगा भाई वर्ल्ड कप, ठीक है, तो वहां पे भी हजमतुल्लाह शाहिदी ने काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी जरूर करी थी, ठीक है। लेकिन उससे भी टैलेंटेड प्लेयर आपको नीचे मिलेगा जिसका नाम रहेगा इब्राहिम जादरान, जो कि ओपनिंग करते हुए दिखेंगे आपको गुरबाज के साथ में, काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर है। और देखो मैं एक्सपेक्टेशंस करके चलूंगा कि यूएई की टीम के सामने ना जादरान के बल्ले से रन जरूर निकले, क्योंकि अगर यहाँ रन नहीं निकलेगा ना भाई तो फिर देखो कह नहीं सकते कि ये प्लेयर आने वाले मैचेज में क्या करेगा, क्योंकि टैलेंटेड प्लेयर है, बड़ी बड़ी टीम्स के सामने भी तगड़े तगड़े रन कर रहे हैं, तो यहाँ पे तो फिर भी भाई यूएई की टीम है, तो एक्सपेक्टेशंस रहेंगे कि इस मैच में एक बड़ी पारी आ सकती है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस में आप लोग अपनी टीम में जरूर उठा सकते हो। यूएई की साइड से जो पहला बल्लेबाज आपको मिलेगा ना वो रहेगा वसीम मोहम्मद, ठीक है। ओपनिंग करने भी आ सकता है, मिडल में भी बल्लेबाजी कर सकते हैं, क्योंकि अभी दोनों टीम्स के ना लाइनअप्स कंफर्म नहीं है। जैसे इनके टॉस के बाद प्लेइंग इलेवन आ जाएगी, उसके बाद में प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर भी कंफर्म हो जाएगा। स्पेशली अगर बात करूं मैं यूएई की टीम का, ठीक है, अफगानिस्तान का तो जो आपको बताऊँ ऑलमोस्ट वही बैटिंग ऑर्डर दिखेगा, उसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, लेकिन यूएई की टीम के बैटिंग ऑर्डर में थोड़े बहुत चेंजेस हो सकते हैं। तो वसीम मोहम्मद नॉर्मली आपको बता दूं गेंदबाजी भी कर सकता है, ये भी ध्यान में रखना, और बल्लेबाजी भी आपको बढ़िया करके देगा, तो आपके एक कंप्लीट एक प्रॉपर प्लेयर वाली जो चॉइस मिलेगी ना वो वसीम मोहम्मद के रूप में मिल जाएगी, जो कि बल्ले के साथ में भी और गेंद के साथ में भी अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। अब देखो इनकी गेंदबाजी में कंफर्म नहीं कहूँगा कि भाई करेंगे, हो सकता है ना भी करे, लेकिन करवा जरूर सकते हैं, बस वो चीज़ ध्यान में रखो। बल्लेबाजी बढ़िया करेंगे, लेकिन डिपेंड करता है कि अफगानिस्तान के स्टार्टिंग में पेसर्स जो रहेंगे ना, यानी कि जो तेज़ गेंदबाज रहेंगे, उनके सामने किस प्रकार की बल्लेबाजी कर पाएंगे, वो सबसे बड़ा इनके लिए ना चैलेंज होने वाला है। उसके बाद में नाजीबुल्लाह जादरान जो कि मिडल में बल्लेबाजी करेंगे, उठा सकते हो, लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज है, हार्ड हिटर बल्लेबाज है। रहमत शाह मेरे अकॉर्डिंग वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे, टिकाऊ प्लेयर है।
सो मैं यहाँ से प्रेफर करूँगा कि आप लोग यहाँ पे रहमत शाह के साथ में जरूर जा सकते हो, क्योंकि विकेट थ्रो नहीं करेगा, सबसे बड़ा प्लस पॉइंट आपको इनका वो देखने को मिलेगा। उसके बाद में अगर हजरतुल्लाह जजाई को टीम खिलाएगी ना तो फिर कह नहीं सकते कि इब्राहिम जादरान भैया कहाँ पे बल्लेबाजी करेंगे, क्योंकि जजाई ओपनिंग करने वाले प्लेयर हैं। अगर ये ओपन करना आएंगे तो हो सकता है जादरान को टीम वन डाउन रखे और रहमत शाह आपको फिर सेकंड डाउन दिखे, ये चेंजेस हो सकते हैं। अगर यहाँ पे जजाई नहीं खेलेंगे ना तो मोस्ट प्रोबेबली आपको रहमत शाह फिर वन डाउन पे बल्लेबाजी करते हुए मिलेंगे। काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, यूनिक ऑप्शन में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अपनी टीम के अंदर कर सकते हो, स्पेशली अगर मैं बात करूं जीएल यानी कि ग्रैंड की, तो उसमें जरूर कर सकते हो, ठीक है। नीचे आओगे डी रसूली को छोड़ सकते हो, चांसेस मुझे कम दिखेंगे। कल्याण आर हसन में से मुझे उतने कुछ खास प्लेयर नहीं दिखते। अभी चलेंगे एक बार आएंगे भाई ऑलराउंडर सेक्शन में, यहाँ आपको कमाल की ऑप्शंस मिलने वाले। सबसे पहले मोहम्मद नबी, अजमतुल्लाह उमरजई, अफजल खान, ये तीन प्लेयर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इन तीनों के ऊपर तो आप लोग स्टार मार के चल लेना, ठीक है। जहां पे नबी आपको दस ओवर गेंदबाजी प्लस लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी देंगे, अजमतुल्लाह उमरजई बल्लेबाजी थोड़ा नीचे करेंगे लेकिन दस ओवर आपको गेंदबाजी प्रॉपर दे सकते हैं, और अगर बल्लेबाजी का मौका मिलेगा ना वहां पे ये बंदा तगड़ी हिटिंग कर सकता है, तो आपको एक प्रॉपर फीलिंग देगा ग्रैंडली के लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी वाले, ठीक है। उसके बाद में आयान अफजल खान जो कि आपको गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी दोनों बढ़िया करके दे सकता है, और यूएई की साइड से ना आपको जितना फोकस करना है ना तो उतना करना आप लोग इनके ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेस पे, क्योंकि सिर्फ बल्लेबाजी पे फोकस करने जाओगे ना यूएई की टीम पे, हो सकता है उतना इंप्रेसिव आपको परफॉर्मेंस ना दिखे, लेकिन ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर अगर बल्लेबाजी में बढ़िया नहीं करेंगे ना तो फिर भाई गेंदबाजी में भी अच्छा दे सकते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं एक जगह आपको अच्छी परफॉर्मेंस जरूर मिल जाएगी। सो अयान अफजल खान आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे। गुलबदीन नाइब देखो ये ग्रैंड लीग वाला प्लेयर है, अगर खेलता अपनी टीम में ट्राई कर लेना। उसके बाद में करीम जनात, दो बढ़िया विकल्प रहेंगे। अब देखो कौन कौन प्लेयर खेलेंगे वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि भाई कंफर्म नहीं है, ठीक है, क्योंकि अफगानिस्तान के पास में ऑप्शन बहुत सारी है। गुलबदीन नाइब अगर खेलते हैं तो भाई ये भी देखो ओपनिंग कर सकते हैं, मिडल में भी बल्लेबाजी कर सकते हैं, टीम नीचे खिलाना चाहे तो नीचे भी खिला सकती है, तो इनके पास में ऑप्शन की कमी नहीं रहेगी। करीम जनात जो कि गेंदबाजी बल्लेबाजी बढ़िया दे सकते हैं, मतलब ऑलराउंडर सेक्शन जो रहेगा ना उसमें अफगानिस्तान की साइड से और आपको यूएई की टीम की साइड से ना कमाल कमाल ऑप्शंस मिल जाएगी, ठीक है। जैसा कि अभी दोनों टीम्स के लाइनअप्स कंफर्म नहीं है तो अभी फाइनली नहीं कह सकते कौन कौन प्लेयर खेलेंगे, लेकिन जिसके हाई चांस है मैं आपको वो प्लेयर के बारे में जरूर बताऊंगा। अली नेसर, ठीक है, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों मिल जाएगी, जरूर से ट्राई कर सकते हो, ठीक है, बढ़िया विकल्प है। और ऑलरेडी क्लियर कर सकूँ यूएई के जो प्लेयर रहेंगे ना ऑलराउंडर सेक्शन के वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। सिलेक्शन बता चुका हूँ, आठ तीन के कॉम्बिनेशन के साथ में जाओ, सात चार के कॉम्बिनेशन के साथ में जाओ, वो सबसे बेस्ट रहेगा इस मैच में, ठीक है। नीचे मुझे कुछ खास प्लेयर नहीं लगेंगे। बॉलिंग सेक्शन में राशिद इंपॉर्टेंट, फजल फरूकी, नवीन उल हक, तीन तो भाई इंपॉर्टेंट है। अब देखो नवीन के साथ में स्पेशली आप लोग जाना अगर पहले गेंदबाजी करते हैं अफगानिस्तान, क्योंकि स्लोअर वंस का यूज करेंगे, डेथ ओवर के अंदर गेंदबाजी दे सकते हैं, वो सबसे बड़ा बैकअप हो जाएगा। एम जवादुल्ला जो कि यूएई के साइड से एक बढ़िया विकल्प आपको मिलेंगे, ठीक है, डेफिनेटली ट्राई करना। अगर यहाँ पे यूएई की टीम पहले गेंदबाजी करती है, सेकंड गेंदबाजी करेगी, आप लोग जवादुल्ला को टीम से हटा भी सकते हो, फिर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
उसके बाद में नूर अहमद, अगर नूर को टीम खिलाई या फिर भैया काइस अहमद, दोनों में से कोई एक अगर खेलता है तो बढ़िया स्पिन ऑप्शन आपको मिलेगी राशिद के साथ। ट्राई अपनी टीम में डेफिनेटली कर लेना। अभी कंफर्म नहीं है कि कौन खेलेगा, इसलिए मैं आपको सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ। उसके बाद में नीचे आओगे ऑप्शंस बहुत सारी अफगानिस्तान की टीम में भाई, लेकिन सभी प्लेयर तो नहीं खेल सकते, वो आपको भी पता है। सो अभी मैं पिक करूंगा यहाँ से नवीन उल हक को, ठीक है। मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम बन चुकी है, जो मैंने आपको चीज़ बताई कि आप लोग या तो आठ तीन के कॉम्बिनेशन के साथ में जाओ या फिर भैया सात चार के कॉम्बिनेशन के साथ में जाओ। वही कॉम्बिनेशन मैंने आपके सामने क्रिएट किया, जहाँ पे मैं आठ तीन के कॉम्बिनेशन के साथ में जाऊंगा। आठ प्लेयर अफगानिस्तान तो तीन मैं यहाँ पे यूएई की टीम के साइड से पिक करूंगा। अभी भी बता दूं भाई, यहाँ से देखो गुलाबदीन नायब और करीम जनात दो बढ़िया विकल्प है, लेकिन डिपेंड करता है इनकी जब लाइनअप्स आएंगी निकल के, ठीक है, कि कौन कौन से प्लेयर खेलेंगे। अभी मेरे अकॉर्डिंग जिसके हाई चांस है ना उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ ये टीम सिलेक्शन, ठीक है। तो मेरा जो ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन है ना वो अभी क्रिएट हो चुका है, जो कि मैं आपको यहाँ से एक बार दिखा देता हूँ। मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं, आप लोग देख पाओगे। अफगानिस्तान के साइड से मैक्सिमम प्लेयर मैंने पिक करे, यूएई के टीम के मैंने कम प्लेयर रखे हैं, क्योंकि मैच विन करने के चांसेस अफगानिस्तान के, चाहे वो पहले बल्लेबाजी करे या फिर सेकंड बल्लेबाजी करे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात आएगी तो वो थोड़ा सा सोच समझ के आपको ट्राई करनी पड़ेगी। देखो ध्यान से सुनना, सबसे बेस्ट ऑप्शन में राशिद खान रहेंगे, इब्राहिम जादरान रहेंगे, रहमानुल्लाह गुरबाज रहेंगे। तीन सबसे बढ़िया विकल्प और हाई सिलेक्शन में ये प्लेयर आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में मिलेंगे, चाहे वो पहले बल्लेबाजी करे सेकंड बल्लेबाजी करे, आप लोग अपने अकॉर्डिंग किसी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। लेकिन अगर आपको चीज़ें थोड़ा सा यूनिक ट्राई करने तो आपके पास में रहमत साहब बहुत बढ़िया विकल्प है, यहाँ से अली नसीर आपके लिए बढ़िया विकल्प है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का। यूनिक ऑप्शन में जरूर ट्राई करना, इनका सिलेक्शन आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में बहुत कम मिलेगा, लेकिन प्लेयर टैलेंटेड है। हो सकता है पहले मैच में उस लेवल की परफॉर्मेंस ना निकले, लेकिन आने वाले किसी ना किसी मैच में कमाल की परफॉर्मेंस ये प्लेयर आपको करता हुआ जरूर दिख जाएगा, ठीक है। काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। फजल हक फरूकी जो कि स्टार्टिंग में झटके दे सकते हैं यूएई की टीम को, तो आपके लिए यूनिक ऑप्शन है कि कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी, ठीक है। तीन प्लेयर बता दिए, रहमत शाह को ट्राई करो, अली नसीर को ट्राई करो, फजल हक फरूकी या फिर भैया अजमतुल्ला उमरज़ई। ये चार आपके लिए थोड़ा सा डिफरेंशियल ऑप्शन है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की। सेफ ऑप्शन में गुरबाज, इब्राहिम जादरान और यहाँ पे भैया राशिद खान, ठीक है। तीन आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के सेफ विकल्प रहेंगे। आप लोग इनमें से किसको कैप्टनसी रखोगे किसको वाइस कैप्टनसी रखोगे वो डिपेंड आपके ऊपर करता है। लेकिन एक चीज़ और क्लियर कर दूं, अभी जो आप लोग टीम देख रहे हो ये भाई सिर्फ डेमो टीम मान के चलना, क्योंकि जैसे ही दोनों टीम्स का टॉस होगा और लाइनअप्स निकल के आएगी तो हो सकता है इनमें से कोई प्लेयर ना भी खेले, इनके जगह कोई भी अदर प्लेयर खेलेगा और किस प्लेयर को रिमूव करके फिर कौन से प्लेयर को टीम में बैक करोगे वो अपडेट फिर मैं आपको Telegram Channel पर जरूर दूंगा, ठीक है। तो टेलीग्राम के साथ में जुड़ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। comment सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर टॉप में पिंड comment है, लिंक आपको मिल जाएगा, सिंपली क्लिक करना और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियो आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।